नमस्कार दोस्तो आपका स्वागत है आर्वी इलेktרिकल में दोस्तो आपके सामने यह जो आप स्टेटर देख रहे हैं यह पानी उठाने वाली मोटर का स्टेटर है यह सिंगल फेज में मोटर है और इसके हासपावर है वो 0.5 हासपावर है यानि कि आधा HP की यह मोटर है इसके आर्पियम है अठाइस सो आर्पियम और इसके अंदर यह जो सलोट है यह 24 सलोट है जिसके अंदर मैंने 7 नंबर PVC पेपर लगाया है इस मोटर का जो स्टेंपिंग साइज है वो अप्रोक्स दो इंच से एक सूत कम है इस मोटर का जो इनर डाया है वो दो इंच है और जो आउटर डाया है वो अप्रोक्स चार इंच है इस साइड में ये जो आप सेट देख रहे हैं ये दो सेट रनिंग के हैं और ये दो सेट स्टार्टिंग क्वाइल के हैं रनिंग के दो सेट हैं उसके अंदर एक सेट के अंदर ये तीन क्वाइले हैं एक तो तीन और जो स्टार्टिंग वाली क्वाइल है उसके अंदर भी एक सेट के अंदर तीन क्वाइल ने है रनंग वाली क्वाइल है उसके अंदर जो स्टेंडर वायर गेज है वो 24 नंबर है और इसके अंदर जो ट्रन है सबसे छोटी क्वाइल के अंदर जो ट्रन है वो 80 ट्रन है दूसरे नंबर के अंदर जो ट्रन है और जो तीसरी क्वाइल है उसके अंदर 90 ट्रन है और जो स्टार्टिंग वाली क्वाइल है उसके अंदर जो स्टेंडर वायर गेज है वो 27 नंबर है और इसके अंदर जो ट्रन है जो सबसे छोटी क्वाइल है उसके अंदर 110 है दूसरे नंबर क्वाइल के अंदर 110 है तीसरे नंबर क्वाइल के अंदर 110 है यानि कि तीनों में 110 110 110 है और इनका जो वेट है वह भी आपको दिखा देता हूं यह जो रनिंग क्वालने हैं इनका जो वेट है दोनों क्वालनों का जो वेट है वो 392 गिराम है और जो श्टार्टिंग की दोनों क्वालनों का जो वेट है वो 269 गिराम है इस मोटर की जो पिछ है वो रनिंग क्वाल और जो श्टार्टिंग क्वाल है उन दोनों की सेम पिछ है जो सबसे छोटी क्वाल को डाला गया है यहाँ पर यह बीच में 6 खाली छोड़ कर यह देखो यह 1,2,3,4,5,6 6 छोड़कर एक से आठ में सबसे छोटी क्वाल को डाला है और जो दूसरे नंबर की जो क्वाल है वो यहाँ पर आएगी इस सलोट के अंदर और इस सलोट के अंदर यहन की एक से 10 में और जो तीस रिक्वाल आएगी वो यहां पर आएगी इसके अंदर और यहां पर इसके अंदर एक से 12 में इसकी जो पीछ है रनिंग और स्टार्टिंग की दोनों सेटों की जो पीछ है वो है 8-10-12 की पीछ इस मोटर की वाइन्डिंग ओ चुकी है और इस प्रकार मोटर वाइंडिंग डाटा और वाइंडिंग सीखने के लिए RV Electrical चैनल को सब्सक्राइब करें